पार्लर से जब स्मूथनिंग करवाते हो ना तो बाल में इतने केमिकल यूज़ होते हैं और इतने स्ट्रेटनर मतलब इतने बार आयरन किया जाता है बालों में कि आपके बाल डैमेज हो जाते हैं बहुत जल्दी। एंड बहुत कोई अफोर्ड नहीं कर पाते इतने पैसे लगा के पार्लर में अपने बालों को स्ट्रेट करवाना। हाँ, बहुत कोई ऐसे होते हैं जिसे नेचुरली सब कुछ करना पसंद होता है। तो hey guys, welcome back to my channel. I am Megha और मेरे चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ hair smoothening treatment at home, जो आप घर पे ही कर सकते हैं। घर के सामान से सिर्फ दस रुपये में आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। एंड जो मैं इंग्रेडिएंट इसमें यूज कर रही हूँ वो आपके घर में अवेलेबल होंगे, I am sure आप सबके घर में होंगे। तो आज आपको मैं ऐसा ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे आपके बाल बहुत जल्दी स्मूथ भी हो जाएंगे, शाइनिंग सिल्की भी हो जाएंगे एंड आपके बालों का एक तरह से हेयर spa भी हो जाएगा आपके बालों का। एंड आपके बाल इतने शाइनिंग हो जाएंगे। आप देख सकते हैं मेरे तो बाल पर से हाथ उठाने का मन ही नहीं कर रहा था क्योंकि मैंने ये आज ही किया था एंड आप लोग के साथ सोची रिजल्ट शेयर करने का। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो कोई भी सोच रहे हैं पार्लर से स्ट्रेट करवाने का, स्मूथनिंग करवाने का, वो पहले ये ट्राई कर ले घर पे, तो बाद में फिर अपना सोचना कि आपको पार्लर में इतना इन्वेस्टमेंट करने का ज़रूरत है कि नहीं है। क्योंकि जब आप ये लगाओगे तो आपको पार्लर में मुझे नहीं लगता है ज़रूरत पड़ेगा स्मूथनिंग करवाने का, बालों को डैमेज करने का। तो बालों को डैमेज नहीं करना है तो आप घर पे ये कर सकते हो जो मैं आपको साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ऐसा मैंने क्या यूज़ किया जिससे मेरे बाल इतने शाइन कर रहे हैं, तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं बता रही हूँ, बस मैं आपको तीन स्टेप बताऊँगी जो आपको फॉलो करना है, कैसे लगाना है और आपको कब तक रखना है और कैसे बनाना है, वो सब मैं आप लोगों के साथ आज इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो फर्स्ट स्टेप ये है कि आपको बालों का ऑयलिंग करना है। बालों में ऑयलिंग करना है तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया कोकोनट ऑयल दो स्पून एंड मैंने यहाँ पे लिया है ऑलिव ऑयल। तो ऑलिव ऑयल और कोकोनट ऑयल मस्ट इंपॉर्टेंट है, ये दोनों आप लेना ही। इसके अलावा आपको कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है, बस यही दो ऑयल आपको लेके अपने बालों में मसाज कर लेना है। जैसे तरह से मैं दिखा रही हूँ उस तरह से आपको बालों में पूरी तरह से लगा लेना। पूरे स्कैल्प पे भी आप ये ऑयल यूज कर सकते हो, पूरे स्कैल्प पे लगा लेना। उसके बाद बालों में पूरे लेंथ पे आप ये ऑयल अप्लाई कर सकते हो। तो जब ये आप ऑयल अप्लाई करोगे तो इतना याद रखना कि आप जो प्रोसेस आगे कर रहे हो उससे दो घंटा पहले आपको ये ऑयल अप्लाई करना है। दो घंटा पहले करना है क्योंकि आगे भी हमें बहुत कुछ अभी बालों में यूज़ करना है जो हमारे बालों को स्ट्रेट करेगा, स्मूथ करेगा। तो आप जब ऑयल लगा लोगे तो उसके बाद थोड़ा सा हेड मसाज भी ले लेना, अच्छा रहता है बालों के लिए। जब तक ऑयल लगा रही हूँ तब तक मैंने पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है। तो, तो सेकेंड स्टेप ये है कि बालों को स्टीम देना है। उसके लिए मैंने एक बॉल में गर्म पानी लिया है, उसके बाद मैं यहाँ कॉटन वाला टॉप से ही कवर कर लूँगी। थर्ड स्टेप ये है कि आपको हेयर मास्क बनाना है। है कि दो बनाना लेना है अपने लेंथ के according and coconut oil and आप एलोवेरा जेल भी यूज कर सकते हैं मार्केट वाला।
आप चाहो तो घर वाला भी यूज कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे घर वाले को ग्राइंड करके रखा है। तो यहाँ मैंने मिक्सर ग्राइंडर में ले लिया है एलोवेरा जेल एंड यहाँ पे मैंने लिया है करी लीफ, साथ में मैं बताना भूल गई थी। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है बनाना एंड इसमें एलोवेरा जेल में यूज कर रही हूँ साथ में। तो यहाँ पे मैंने बनाना लिया है, करी लीफ लिया है एंड एलोवेरा जेल लिया है। इसके बाद इसमें और भी चीज़ें मिक्स करना है, वो है vitamin E capsule. And vitamin E capsule जब आप यूज करोगे उसके बाद आपको यूज करना है एक स्पून हनी। आप हनी जब इसमें यूज करोगे तो आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, इतना यूज करना है, बता दूं। एंड आपको इसमें एक और चीज़ ऊपर से मैंने यूज किया था, वो भी बता दूं। यहाँ मैंने ऊपर से यूज किया था ऑलिव ऑयल, दोबारा मैंने इसमें ऑलिव ऑयल थोड़ा सा और यूज किया है एंड इसे आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। जब आप अच्छी तरह से मिक्स कर लोगे एंड आप जब अपने बालों को कवर कर चुके हो उसके बाद आप जब हटा लोगे, पंद्रह से बीस मिनट आप बालों को कवर करने के बाद उसके बाद आपको ये अप्लाई कर लेना है। पूरे लेंथ पे अप्लाई करने के बाद आधा घंटा छोड़ देना है। जब आधा घंटा आप इसे छोड़ दोगे तो अच्छी तरह से हेयर वॉश कर लेना। आप चाहो तो कोई माइल्ड शैम्पू से भी हेयर वॉश कर सकते हैं एंड जो आप यूज कर रहे हो वो भी कर सकते हैं। तो अपने आप अपना रिजल्ट मेरे साथ ज़रूर शेयर करना, आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा। आपके बाल बहुत अच्छा हो जाएगा, बहुत स्मूथ हो जाएगा, आप देखना बहुत शाइनिंग कर लेगा एंड स्ट्रेट हो जाएगा। आप रेगुलर करोगे तो। आप चाहो तो हफ्ते में दो बार इसे मास्क का अप्लाई कर सकते हो। जिस मेथड से मैं बताई हूँ उसी मेथड से तीनों स्टेप करके करोगे तो आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना and don't forget the bell icon. जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ, सबसे पहले आके आप मेरा वीडियो देखो और शेयर कर दो। बाय।